Hello friends, welcome to our YouTube channel JK Students Corner. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JKP Border Battalion के जो पेट और पीएसटी का जो अपडेट है, जिनने इसमें जो है फॉर्म भरा था उनके लिए जो है एक बड़ा अपडेट आया हुआ है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ बात करने वाले हैं जम्मू प्रोविंस के लिए, क्योंकि ये जो अपडेट आया हुआ है ये सिर्फ जम्मू प्रोविंस के लिए आया है। तो अब हम आपको जो है लेके चलेंगे उस नोटिफिकेशन पे, उसमें क्या बताया गया है आपको पूरा रीड करके बताएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो अभी फॉर्म भरे थे JKP Border Battalion के, जिन कैंडिडेट्स ने भी भरे थे, आपको बताया जाता है कि आपके जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं साथ में लेके आना है और वैलिड आईडी प्रूफ आपको आधार कार्ड वगैरह साथ में लेके जाना है। बाकी आपको जो एडमिट कार्ड है वो आपका 28 डेट से जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। आज डेट के आज 22 डेट है और आपका जो एडमिट कार्ड है वो 28 से जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी आपको एक और बात याद रखनी है कि आपको R T P C R test जो है साथ लेके आना है। आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे इनने बताया नोटिफिकेशन में, यहाँ पे बताया गया कि आपको R T P C R test जो है साथ में लेके आना है और ये जो है फ्री में होता है। आप अपने जी एम सी में जाके जो है आप यहाँ पे जो है R T P C R test करवाएं और देख सकते हैं the Covid test must have been conducted within forty eight hours from the date of physical test.
तो आप यहाँ पे लेके जाएँ।
तो यहाँ पे जो है कुछ कैंडिडेट जो है ये गलत भी करते हैं कि पुराना जो कोविड टेस्ट किया हुआ होगा वही लेके जाएंगे, बट यहाँ पे 48 आवर्स का टाइम दिया गया है कि उसके अंदर आपको टेस्ट करवाना है। तो यहाँ पे और भी बताया गया कि आपको जो है यहाँ पे कोविड गाइडलाइंस को जो है फॉलो करना है, आपको यहाँ पे जो है मास्क लगा के जाना है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे दिखा देता हूँ डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे दिया गया रजौरी का 5 को है और पुंछ का भी, पुंछ का 6 को है।
मैं आपको
और ये कहाँ है, डीपीएल ग्राउंड रजौरी। बाकियों का जो है एसडीआरएफ ग्राउंड जम्मू में है। तो इनकी डेट वगैरह दी गई है यहाँ पे। अगर किसी को ये नोटिफिकेशन चाहिए तो वो व्हाट्सएप ग्रुप जो है ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ से मुझे जो है मैसेज करें, मैं उनको जो है ये नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर लूँगा। बाकी अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, अगर कुछ बात समझ ना आई हो तो आप जो है मुझे पर्सनली जो है मैसेज कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जो है रिप्लाई कर लूँगा।